जी हाँ दोस्तों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें आप लोगों को साथियों, यहाँ पर यमुनानगर से खबर है, कौशल रोजगार निगम से मिली है 1350 पीटीआई को स्कूलों में ज्वाइनिंग। जी हाँ, ग्यारह दिन से दोस्तों जो धरना प्रदर्शन कर रहे थे पीटीआई थे, जो सरकार ने दोस्तों स्कूलों से हटा दिए थे, उनको अब कौशल रोजगार निगम के माध्यम से लेटर जारी करके इनको ज्वाइन करवा दिया गया है। जी हाँ, कौशल रोजगार निगम के माध्यम से दोस्तों इनको अब लगा दिया गया है। देख सकते हैं जगाधरी अनाज मंडी गेट के बाहर ग्यारह दिन से चल रहा पीटीआई शिक्षकों का राज्य स्तरीय धरना रविवार को दोस्तों स्थगित कर दिया गया था। प्रदेश के 1350 पीटीआई को कौशल रोजगार निगम के माध्यम से रोजगार मिला है। इन अध्यापकों ने स्कूलों को ज्वाइन भी कर लिया है। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर है, इतने दिन के बाद यहाँ पर चलो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत तो राहत मिली है, थोड़ी सुनवाई हुई है। और यहाँ पर बताया गया है 1350 पीटीआई ने कौशल रोजगार निगम के माध्यम से यहाँ पर अपना रोजगार ग्रहण कर लिया है, ज्वाइनिंग कर ली है। 22 जिलों के सभी प्रधान और सभी जिलों के शिक्षकों ने इसमें दोस्तों हिस्सा लिया है। तो बड़ी खबर कह सकते हैं दोस्तों, ग्यारह दिन का संघर्ष आखिरकार सफल होता हुआ नजर आया। और कौशल रोजगार निगम के माध्यम से सरकार ने जो बोला था कि इनको नौकरी दी जाएगी, वो बात भी यहाँ पर पूरी हो गई है। तो अब इन्होंने ज्वाइन कर लिया और धरना प्रदर्शन समाप्त कर दिया गया है। तो साथियों अब जबकि इन्होंने यहाँ पर ज्वाइन कर लिया है ग्यारह हालांकि बता दें आप लोगों को जो पीटीआई हटाए गए थे सरकार की तरफ से, उनमें से कुछ का सिलेक्शन हो गया था दोबारा से परमानेंट पोस्ट पर, लेकिन अब यहाँ पर जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ था, जो धरना प्रदर्शन लगातार कर रहे थे, उनको ये ज्वाइनिंग दी गई है कौशल रोजगार निगम के माध्यम से। आपका अपना क्या विचार है इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। इतने दिन के लंबे संघर्ष के बाद जो छोटी सी खुशी एक मिली है, ये बड़ी खुशी में बदल गई है। छोटी इसलिए क्योंकि दोस्तों इनको जो है परमानेंट पोस्ट के लिए इन्होंने संघर्ष किया था, लेकिन कौशल रोजगार निगम के माध्यम से भी मिल गया है, तो भी बड़ी बात कह सकते हैं। इतने दिन के संघर्ष के बाद जाके सुनवाई हुई है। तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा अपने विचार। तो दोस्तों एक महत्वपूर्ण खबर थी, अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कौशल रोजगार निगम से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.